Good morning students, class 2 subject math. Today's topic is multiplication. Example, find the product of the following. हमें product निकालना है। Given numbers are 225 multiply 3. 225 को हम इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं 200 प्लस 20 प्लस 5। इस तरह से कर लेने पर मल्टीप्लाई करना इजी हो जाता है। अब 200 को पहले मल्टीप्लाई करेंगे 3 से, plus two twenty multiply three plus five multiply three, इस तरह से टू थ्री या सिक्स, टू जीरो है तो क्या करेंगे सिक्स पर टू जीरो पुट कर लेंगे, six hundred plus two three जा six, one zero, one zero put कर लेंगे, प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन। जैसा कि मैंने पिछले क्लास में बताया था कि लेफ्ट साइड में अगर टू डिजिट को मल्टीप्लाई हम लोग टू नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो लेफ्ट साइड राइट साइड में जो प्रोडक्ट आएगा उस पर जितने जीरो लेफ्ट साइड में होंगे उतने हम प्रोडक्ट के राइट साइड में उतने जीरो पुट कर देंगे। तो यहाँ पर हो गया six hundred plus sixty plus fifteen, कितना हो गया सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव। यहाँ पर सबको साथ में तीनों नंबर्स को साथ में ऐड कर लेते हैं, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब सेकेंड एग्जाम्पल है five hundred fifteen multiply by five, तो फाइव हंड्रेड प्लस फिफ्टीन लिख लेंगे, कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड फिफ्टीन। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव हंड्रेड को पहले फाइव से करेंगे, five hundred multiply five plus fifteen multiply by five, fifteen multiply by five, कितना हो गया फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू जीरो है तो प्रोडक्ट कितना गया फाइव फाइव का ट्वेंटी फाइव आया और टू जीरो था लेफ्ट साइड में तो प्रोडक्ट के राइट साइड में हम टू जीरो पुट कर लेंगे, कितना हो गया two thousand five hundred plus fifteen five जा सेवेंटी फाइव, दोनों को साथ में ऐड कर लेंगे, कितना हो गया two thousand five hundred seventy five. और इसको एक मेथड से और सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ five hundred plus ten plus five इसको हम लिख सकते हैं, five hundred ten plus five, तीनों को साथ में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा five hundred fifteen multiply by five. अब फाइव हंड्रेड को पहले फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर टेन को फाइव से, फिर plus five multiply five, five hundred multiply five plus ten multiply five plus five multiply five. अब इसको हम क्या कर लेंगे फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, टू जीरो है जिसको पुट कर लेंगे ट्वेंटी फाइव पे टू जीरो प्लस टेन फाइव जा फिफ्टी प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब तीनों नंबर्स को ऐड टुगेदर साथ में ऐड कर लेंगे तो कितना सम हो जाएगा two thousand five hundred seventy five. दोनों देखो सेम है, आप इसको ऐसे भी बना सकते हो ऐसे भी बना सकते हो, जिस तरह से इजीली आपको मल्टीप्लाई करना लगे उस तरह से आप उसको बना सकते हो। That's all, thank you.